सब्सक्राइब निफ्टी अनलीजिस प्रों ट्रेडिंग्वाब डॉट इन आज 19 सप्टेंबर 2019 थर्स्दे है सुभे के 8 बचकर 11 मिनिट हो रहे है थर्स्दे है वीकली एक स्पाइरी का जीन है निफ्टी और बैंक निफ्टी इंडेक्स का तो काफी बोलता स्टाइल मूव आज देखने को मिल सकता है तो स्टाउक स्पेसिफिक करने की कोशिश करें वीकेंड में जो सब्सक्राइब को कंपनी के ऊपर अटक हुआ था उसके बाद मंडे क्रूड ऑइल के प्राइस जो थी वो काफी उसमें उच्छा ला गया था हाला कि ट्यूजडे को सब्सक्राइब करें जारी हुआ कि जो आउट्पूट अप्रोडक्शन का आउट्पूट वो बैक्टू नॉर्मल हो जाएगा सब्टेमबर एक तो यहां से लास्ट टूडेज एक क्रूड आइल में क्रूड आइल के प्राइस में स्टैबिलिटी देखने को मिल रही है तो सब्सक्राइब करेंगे लेकिन उससे पहले कलके अनलीसिस का क्विकली रिवियू करते हैं यह एक पिक्चर 18 सप्टेमबर यानि कल का आफ्टर मार्केट आस यह पिक्चर लिया हुआ है आपको हमारा कल का वीडियो देखना है तो उपर आई बटन में उसकी लिंक आपको मि सब्सक्राइब करने के आउट है यह 10 मिनिट का निफकी इंडेक्स का चार्ट है कल के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा ब्रेक आउट लेवल बन रहा था टेन ताउदन एक तके पाइव और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था टेन ताउदन 797 तो जैसे कि आप देख रहें श परने के बाद हमारा फर्स टार्गेट यहां पर टेन ताउजन एट 59 एचीव और सेकंड टार्गेट टेन ताउजन एट सेवेंट यह यह भी यहां पर अचीव हुआ और आप देख सकते सेकेंड टार्गेट का यह जो लेवल था इसने एक्जैक्ट कल के दिन में दो बार यहां पर रेजिस्टेंस फेस किया और जो ब्रेक आउट लेवल था यह भी एक्जैक्ट सपोर्ट का काम किया इसने तो काफी एकुरेट लेवल इसकल साबित हुए और कल के प्लान के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करते तो आराउं 25 पॉइंस का ट्रेड करने का मोगा था और 10 लॉट्स की सबसे अगर ट्रेड करते तो आराउं 18,750 का यहां पर प्रॉफिट बहन सकता था तो यह था कल के अनलिसिस का एक क्विकली रिव्यू ग्लोबल मार्केट के हाला देख ले थे कल अमरिकी बजार डाउजोंस नास्डेक रेट कट होने के बाद थोड़े से प जब अश्याई मार्केट ओपन हो चुक है तो निक के यह जापनीज मार्केट और चाइना मार्केट हरे निशान में ट्रेड कर रहा है हाला कि होंको मार्केट में 226 पॉइंट्स की गिरा ओट देखने को मिल रही है दाव फीचर देखे तो 40 पॉइंट्स की समय गिरा ओट सब्सक्राइब कर देखने को मिल रहा है तो चल्द है निफ्टी के ऊपर विगली चार्ट से शुरू करेंगे यह विगली चार्ट निफ्टी इंडेक्स का अगर आप हम एक ही दिनों से फॉलो कर रहे तो हमने यहां पर एक रेंज बांड ट्रेडिंग को इसके बीच में कई सारे अपतों से निफ्टी इंडेक्स ट्रेड हो रहा है उपर 11200 का रेजिस्टेंस बना हुआ है और नीचे यह हंड्रेड यह में आर्मोस्त आराउं 10780 के पास है जो कि एक सपोर्ट का यहां पर काम कर रहा है तो अभी फिला रेंज बांड बचें यह रिस्पेक्ट करता है या नहीं तो यहां पर यह वीकली चाट का सीनारियो चलते है डेली चाट में डेली चाट में हमें कल एक इनसाइड बार ट्रेडिंग देखने को मिला काफी कंसॉलीडेशन पेस था काफी सलगिश मार्केट था यह जो लॉंग कैंडल सिक ब करता है तो ही हमें यहां से नेक्स्ट ट्रेंड का कंफरमेशन में सकते हैं हाला कि सेट अप देखे तो अभी यह टोटली डाउन ट्रेंड का सेट अप बना हुआ है लास्ट फिफ्टी इंटी डेस से यहां पर एक कंसॉलीडेशन पैटन चल रहा है तो अगर यह इस करता है यानि इसके नीचे अगर यह सस्टेन करता है तो और भी डाउंसाइड मूव हमें दीक्रींडेक्स में दिखाए दे सब्सक्राइब्व होगा तो यह दो मेजर अभी सपोर्ट लेवल से निफ्टी इंडेक्स के लिए अगर इनको रिस्पेक्ट करता है तो यहां से बाउंस बैक होने की उम्मीद है और जो अभी 20 ए में का यह जो पिंक लाइन है जहां पर लास थ्री डेज यहां पर एक सपोर्ट टेस्ट कर रहा था रि आज के लिए तो यह देली चाट का सेनारियो अभी देखें तो डाउं ट्रेंड है यहां से अगर इन लेवल को ब्रेक करता है तो निफ्टी में और पैनिक मूव हमें देखने को मिल सकता है चलते है सिक्स्टी मिनिट के चाट में क्विक्ली आज के लिए इंट्राडे करता है यह आप देख सकते हैं 20 में भी वहां पर ही आ रहा है सिक्स्टी मिनिट के चार्ट में तो अगर यह 10884 को अगर कमफर्टेबली ब्रेक करता है और यह जो 20 में का यह जो पिंक लाइन है इसके ऊपर अगर यह सस्तेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहां पर बना सकते हैं और यह बंब करता है तो ही अब अगर comfortably अगर यह break करता है तो ही intraday के लिए हम यह आपर short position मना सकते हैं और तभी हमारा first target होगा immediate first target होगा 10,773 यह हमारा first target होगा और second target होगा 10,746 यह हमारा second target होगा तो यह है आज के लिए nifty के intraday levels अगर आपको यह वीडियो analysis अच्छा लगा हो तो please hit the like button, share कर सकते है, comment कर सकते है और subscribe करना ना भूले, so thank you very much and happy trading.